इसमें array formula हमारे वह formula होते हैं जैसे बाकी आपके सारे formula कोई भी मैं एक formula लगाता हूँ तो ये single cell में result देता है array formula जो है multiple cell में result देते हैं ठीक है array formula को समझाने के लिए पहले मैं कुछ एक data ले लेता हूँ थोड़ा सा ठीक है जैसे यह मेरे पास data है हम लोग इसको कैसे जानते हैं कि A2 से B8 पर जो अंदर होता है वो कैसे होता है decode कैसे होती है select किया F9 से calculate होता है मतलब कोई भी अगर आप excel करते हो ऐसे करके तो ये जो है ये direct value हमारी calculate तो इस तरीके से आती है ठीक है कोई text होता है तो वो कैसे आता है इन्वर्टिट कोमा में ठीक है जब multiple value की बात होती है ये range जब हम देते हैं तो जब मैं इसको calculate करूंगा तो देखो क्या आता है तो इनकी entry इस तरह से होती है ठीक है अब ये क्या है कि देखो 24,34 फिर semicolon तो कॉमा कॉलम में जब separation होता है इसका तो वहाँ पर कॉमा आ जाता है ठीक है और जब row separate होती है मतलब यहां से तूटके फिर इदर आया तो semicolon आता है ठीक है तो इसी तरह से denote करते हैं हम अर्चीज को जैसे यह select किया calculate किया comma और अगर इसको मैंने किया तो यह semicolon ठीक है तो array formula चलते कैसे हैं जैसे कि अभी मैं क्या कर रहा हूं कि मैं यह link दे रहा हूं यह value आ रही है एरे formula के लिए मैंने ऐसे select किया area पहले select किया equal to और मैंने data select कर लिया अगर मैं खाली enter करता हूं तो error देता है एरे formula चलाने के लिए क्या लगता है control shift enter control shift enter चल गया उसमें क्या आता है कि semi curly braces आपके अपने हाप आ जाएंगे equal to से पहले ठीक है एरे की एक चीज होती है कि यह multiple formula में multiple cell में एक फॉर्मूला होता है तो यह delete नहीं होता है इसको delete करने के लिए आपको पूरे को delete करना पड़ेगा ठीक है क्योंकि एक formula वो सबको मिला के होता है तो अब error का बेरसी concept जानने के बाद अब जैसे कि मेरे पास यह है ठीक है अब इसमे मुझे length निकालनी है हर एक की तो length का formula है ठीक है मालो कि मुझे इनकी total length एक ही formula से निकालनी है यह तो मैंने sum लगा के निकाला एक ही formula से निकालनी है तो अभी क्या है कि length का formula जो है single entry लेता है ठीक है मतलब एक cell को लेता है खाली और यह जो sum का formula है आपका multiple cell को लेता है इन दोनों को ठीक है तो हम क्या करने वाले है लेन के formula में जब हम इसको पकड़के यहां पे लेन का formula लगा देता हूं और जब यह range दे देता हूं कंट्रोल शिफ्ट एंटर मारूंगा तो वह formula लगेगा और हर एक पे value distribute कर देगा ठीक है इस range को समभलने के लिए मतलब एक तो single cell वाला formula आपका multiple में काम करने लग जाता है ठीक है पर यह result तब ही देगा जब वह उसको multiple cell पे लगाए जाएगा अब जैसे इसका total चाहिए था तो मैं sum के अंदर लिया था मैंने तो len के अंदर मैं यह पूरा ले लूँगा और control shift enter दबाओंगा ठीक है एक formula से आपका सारा आगया evaluate formula करके देख लेते कि हुआ क्या len ने जो की एक cell लेता था control shift enter के बाद इसने multiple result दिया जैसे दिखा रहा है ना साथ साथ चार semicolon से दिखा रहा है ऐसे ही यहां पर है चीक है तो समझ आया कि हो क्या रहा है यहां पर हां मतब जहां single entry हो रही है वहां multiple entry करके हम काम कराते है ठीक है अब ही अगर मुझे इस में से maximum length वाली value चाहिए थी तो मुझे यहां क्या लगाना पड़ता max का formula ठीक है max का formula तो max के formula से maximum निकला और मुझे maximum वाली value अगर चाहिए थी maximum वाली यह value चाहिए तो मैं कौन सा formula लगाँगा index का index match लगा दूँगा index में क्या choose करूँगा result वाला array जो की यह है उसके बाद row में match लूँगा match में मैंने look up क्या करना यह max से जो के आया है ठीक है look up array कौन सा रहेगा जो length का हमने यह निकाला था ठीक है match type 0 तो आपकी maximum length वाली value आ गई पर इन सब के लिए मैं यह इतने formula नहीं लगाना चाहता मैं चाहता हूँ एक ही formula में मेरे पास maximum का आ जाए तो क्या करूँगा मैं index result का array आपके पास है ठीक है match में करेंगे पहले तो मुझे maximum value वाली चाहिए थी ठीक है maximum किस से length वाली और length किस से निकली थी इस से निकली थी ठीक है max से length निकल जाएगी और look up array कौन सा था मेरा जो मैं length से array बनवा हुआ ठीक है तो इसको तो बना नहीं सकता तो यह इसको बनाना मुझे बगल वाले को length किस की इसकी थी ना इसकी ठीक है तो मतलब maximum value इस length में से इस length में array में ढूंडेगी और इस में से उस position की value निकल जाएगी ठीक है तो अभी मैं इस formula को क्या करूंगा control shift enter आ गया समझाया array का concept क्या होता ठीक है अब जैसे यह तो बड़ा formula था छोटा formula दिखाता हूँ कि यहाँ जिसे रेंड बिट्वीन जिससे कि यह clear हो जाएगा minus minus ठीक है मैं चाहता हूँ minus हो चाहे plus हो उसका जो sum है मुझे वो plus में ही दिखाना चाहिए तो उसके लिए क्या करते है हम ABS का formula लगाते हैं ठीक है ABS का formula प्लस माइनस को प्लस में कर देता है है ना और यहां से हमने यह ले लिया और पांसो उन्तालिस आना था अब इसको क्या करना है हमने सम के अंदर कौन सा है ABS का इसको ले लिया इसका ABS आएगा कंट्रोल शिफ्ट एंटर आगे इसी तरह हमारे पास है सम प्रोड़क्ट सम प्रोड़क्ट में क्या होता है सम प्रोड़क्ट किसी दो रेंज को मल्टिप्लाई करके सम करता है मतलब कि मैं यहां से इसको मल्टिप्लाई करूं ठीक है और फिर इसको sum करूं ठीक है तो यही sum product का formula हमें देता है without इस calculation के ठीक है कि उसमें आप पूरा पूरा array दे दो तो यह multiply करके आपको दे देता है ठीक है यह array का formula नहीं है पर मालो की sum product होता ही नहीं हमारे पास तो हमने manual क्या किया था multiply और sum तो हमें क्या करना है sum का formula लिया यहाँ array ले लिया multiply इस array से ठीक है control shift enter ठीक है अब मालो की जैसे एक हमारी पास यह values है इसको मुझे divide करना है यहाँ दिये गए कुछ नंबर से ठीक है जिवाइड करना है और फिर नीचे उसका sum निकालना है ठीक है normal sum है यह पर अगर यहाँ पर कहीं पर मालो यह formula से आ रहे होती जीरो होता तो error आ जाती इदर जो error आपको यहाँ देखती अब एक तरीका यह है कि या तो if error आप यहीं लगा देते ठीक है पर मैं यह चाहता नहीं कि यहाँ बेशक error आए मेरे को formula में यहाँ पर इसमें error रिमूव करके आना चाहिए तो error नहीं आना चाहिए तो मैं क्या करता सम इस एरर यह पूरी रेंज दे देता डिवाइड बाए इस रेंज से और अगर error होती तो जीरो तो जहां हम सिंगल सेल करते हैं यहां मल्टिपल चलने लग जाता है ठीक है कंट्रोल शिफ्ट है better Internet आगे विकरशन यह बना पर के जीशन कर मश मदाख कर दों यहाँ तो कर सकते हो ना यह सब फॉर्मुले की तら चलेगा देख रहे हो बस दिगत इसमें कि आपका यहां पे ही जो यहां एक तरीके यह तरीक थे लगते कि पर यहां थे एक यह है कि जो multiple range catch करते हैं जैसे range यह multiple वाली range है ना यह sum चला सकता है पर उसको अगर मैं बात करो length को तो वह single value ले रहा है ना मतलब यहां पर single value लेता है ना यहां पे आप डबल एरे के थूई लेगा खाली बीच में देते हैं तो उसमें चेंजिस नहीं करता है क्या चार चीज चार चीज अभी है करेगा चेंज आगर करेगा देखो एरे फॉर्मूला मैंने कहां लगाया है सिर्फ यहीं लगाया है ना अच्छा तो बाकी कहीं भी च सब्सक्सा कखा दो ऊसको करवा दो एक फॉर्मूला में किसी में मैंने सम में काचछ करवा दिया है। थीक है तो रहा है तो यहजो यहतु कराने का तरीका तो यह है है और वो जो से konse मैं बताराःभा जैसे कि यह नाम है पर मेंने एक डांसार्श है आए लूक्टर नमबर ऑफ करेक्टर एक पहला आगया फिर करूंगा मेड़ कि टेक्स्ट ये है start hatten two मतला हर बार जाकर मैं start number को ही बदल रहा हूं थीक है तो इसको फ्रॉर्मॉला को मैं ऐसे भी लगा सकता हूं कि यहां पर मैं दे दूँगा किस के अंदर देना पड़ेगा जब मुझे वैल्यू देनी पड़ती है ऐसी मल्टिपल सेम पेरेमेटर में तो इस ब्रैकेट के अंदर ठीक है वैसे ही जैसे रेंज बनवाते हैं तो मैं कह रहा हूं 1, 2, 3, 4, 5, 6, Ctrl, Shift, Enter, ठीक है? अच्छा, 7 भी, जिसमें नहीं लेगा वो Error दिखाएगा उदर, तो साथ करेक्टर थे, साथ वाँ दिया नहीं था, ठीक है? अब इसमें कोई भी चेंज करोगे, तो यहाँ वैल्यू चेंज हो जाएगी, तो यह बीच में चेंज नहीं हो एरे दे दिया और उसको डिस्ट्रिब्यूट कर दिया ऐसे, ठीक है? यह डिस्ट्रिबूशन कर रहे हैं, हम वहाँ पर कैचिंग कर रहे हैं, ठीक है? तो यह तरीका होता है, एरे फॉर्मिला का, जिसको हम डिफरेंट तरीके से यूज कर सकते हैं, जैसे हमारे सम इफ काउ नेम सिटी झांश、、 ठीक है? बेटीन बाया ले से बाया ले सेज्टा और ले स्ट्रिद काउन अब ये मेरे पास काफी लंबा चोड़ा डेटावे ने तियार कर दिया है ठीक है अब इसमें अगर मैं कहूं कि जैसे दो तीन तरीके हैं मैं उसको एक साथ बता देता हूं इनको क्या क्या चीजे होती है जैसे समीफ का फॉर्मूला यूज करते हैं ठीक है तो वो वाला मैथड इसमें कैसे यूज होता है समीफ और काउंटिफ का विदाउट समीफ काउंटिफ के ठीक है जैसे ये दोनों को ले लेता हूं अब फिर समीफ के साथ कैसे यूज करना है वो भी बताता हूं अब इन दोनों की मुझे टोटल सेल्स चाहिए तो इसके लिए मैं क्या करूँगा अगर मुझे without sum if के लगाना हो तो कैसे करूँगा manual procedure क्या है इसको मैं check करूँगा कि अगर ये value equal to यहां लगा देता हूँ नहीं इधर ही लगा देता हूँ अगर ये value equal to है ये इस value के तो क्या करना है ये figure देना है otherwise zero देना है ठीक है यह किया मैंने ड्रैक कर दिया जहां संदीब संदीब होगा वहां फिगर आ जाएगी बाकी जगह जीरो उसके बाद मैं लगा दूँगा sum का formula ठीक है तो without sum if के ऐसे निकलेगा तो जो हमने नीचे काम किया है यह वाला इसे यही करना है बस उसकी range बढ़ा देना है यह और C2 से लेकर मैं नीचे तक ले लूँगा ठीक है C473 E2 से लेकर E473 ठीक है और जो result वाली भी पूरी दे दी मैंने ठीक है अब यह मुझे क्या देगा अभी अभी यह मुझे Ctrl Shift 3 मारता हूं यहां तो कुछ नहीं देगा sum के अंदर देता हूं क्योंकि यह range होगी मुझे वैसे करना पड़ेगा तो अब यह value यह जो यहां निकल के आई है वही value मेरी वैसे निकल के आजाए अगर 0 नहीं दो गए यहां पर यहां पर भी वही बात है यहां पर भी बात है देखो अंदर हो क्या रहा है यहां से निकाला इसने संदीप-पंदीव जैसे ही वो करेगा इसको इक्वल टू यह वैल्यू टू-फेल्स बदल जाएगी ठीक है टू-फ्य वाली वैल्यू फिर रिजल्ट उठाएगी यहां से तो यहां से यह देखो तेईस फिर 003 अगर यहां कोई value नहीं दोगे तो sum का formula error दे सकता था, क्योंकि यहां पर फिर false हा जाता हो, ठीक है, तो यह हो गया, ठीक है, तो एक तरीका तो यह हो गया, ठीक है, यह तो sum निकाल के हमने दे दिया, पर अगर मुझे यह निकालना होता, कि count record कितने हैं, तो कैसे करता मैं, इसमें इनको fix करना पड़ेगा, अगर count वाले record अगर मुझे निकालने पड़ते, तो कैसे निकालता मैं, sum तो वहीं रहता मेरा, तो यह जो मैंने result वाला array दिया था न, यहां मैं दे देता, one, समझते हैं, क्यों one क्यों देगा, क्योंकि 23 अगरा की जगा, 1,1,1,1,1 आ जाएगा उस जगह, तो sum किसका होगा, 1,1,1,1 का, मतलब जहां value match कही वह count कर गया, ठीक है, मतलब उसका sum अब आपका count निकला आया, ठीक है, तो sum if, count if की जगह, आप इसको use कर सकते हो, और ये जो formula है, control, shift, enter से ही चलेंगे, ठीक है, तो इसका use समझाया कैसे होगा, if के formula के जरीए, without if के formula से भी ये होते हैं, ठीक है, पर उससे पहले, मैं जैसे बताता हूँ, कि मुझे चाहिए, year to date, year to date, मतलब ytd का sum चाहिए, ठीक है, कैसे निकलेगा वो, कि if, अगर ये value होनी चाहिए, मैं जी greater than equal to, एक जन्वरी से, तो date के formula से date डाल देता हूँ, 2016, एक, एक, ठीक है, इस date से बड़ी होनी चाहिए, वो value, अगर बड़ी है, तो हमें चेक करना है, कि क्या वो value, वो ही value, छोटी या बराबर है today के, मतलब आज की date के, तो आज की date तक का आजाएगा, otherwise देना है हमने, अगर है, तो हमें क्या देना है, ये वाली figure देनी है, otherwise zero देना है, ठीक है, close, और वहाँ वाले otherwise में क्या देना था, उसमें भी zero देना है, ठीक है, तो मेरा year to date निकल आएगा, अगर अभी तक में होगी तो, ये निकला, तो sum क्या निकल के आया, 2000, अब यही चीज मुझे निकालनी है, year to date की, तो मैं कैसे निकालूँगा, ये formula में को डाल दूँगा sum के अंदर, sum, ये formula डाल दिया, पर मुझे इनकी range क्या था, 647, 467, 463, एक सेकेट, देख लेते हैं कितनी थी, 473, B2 से B473, यहाँ B2 से B473, E2 से E473, ठीक है, control, shift, enter, result आ गया, तो ये formula जो है, बहुत ही powerful formula है, बहुत सारे हम बड़े-बड़े काम इन से कर सकते हैं, जहाँ, अब मतलब, जब आपके सारे formula फेल हो जाए, तब ऐसा formula है कि आप खुद से इसको निकाल सकते हो, एक cell के अंदर काम करने हो, ठीक है, और दिखाता हूँ कि जैसे, अभी तो मैंने if के through one या zero करके करवाया, वही काम मैं कैसे करवा सकता हूँ, जैसे मुझे records निकालने, यह पहले sum करना है, तो यह sum का formula तो रहेगा रहेगा, ठीक है, अब इसको मैं क्या करूँगा, यह name को, ठीक है, इक्वल टू करूँगा, नेम को मैं इक्वल टू करूँगा, संदीब के, ठीक है, तो क्या निकल के आएगा, यहाँ पे बनेगा, टूओ-फॉलस ठीक है, तो टूओ-फॉलस-फॉलस ऐसे बन जाएगा, ठीक है, तो संदीब के कितने record है, आभी कहीं गड़बर कर दी मैंने क्या गड़बर की है अच्छा हाँ यह ट्रू-फॉल्स पर आ रहा है ट्रू-फॉल्स की नुमेरिक वैल्यू तो होती में बुलीन वैल्यू होती है तो आपको क्या करना पड़ेगा मल्टिप्लाई करना पड़ेगा कंट्रोल शिफ्ट थ्री आगया से यहां जो हमने बड़ा फार्मूला लिया था इफ के साथ यह विदाउट इफ के चल गया आपके ठीक है तो वन मल्टिप्लाई हुआ वन से हैं और अदर्वाइस मुझे अगर इसका सम चाहिए था तो मुझे क्या करना पड़ता यह रेंज देनी पड़ती इसकी जगा इसकी जगा इसको भी मैं ब्रेकेट में डाल देता हूं कंट्रोल शिफ्ट थ्री तो मल्टिप्लाई से हो जाता है अब मुझे चाहिए कि संदीप और प्रदीप की खटी सेल चाहिए तो मैं क्या करता है इन दोनों का टोटल मुझे चाहिए कितना टोटल है आठ जार साथ यह चाहिए तो क्या करता है यह जो मल्टिप्लिकेशन लगा रहा हूं मैं यह एक बार और लगा देता है और यह एक एस त्री कि जगा एस फोर कर देता प्रदीप को अब इससे फाइदा क्या होता देखो यह टु टू फाल्स होता यहां पर हो जाएगा प्लस क्योंकि मल्टिप्लाई होगा तो वह कट जाएगा प्लस क्यों आएगा यहां पर वन है यहां जीरो वन हो जाएगा उस रेंज में है ना और यहां जीरो है यहां यहां जीरो यहां वान है तो वन हो जाएगा मतलब वह वन वन की रेंज मिल समाज आया क्या हो रहा है अगर काउंट करना है तो काउंट करना है तो मल्टिप्लिकेशन के लिए जैसे अब यह देखो प्लस कर देता हूँ अब यहां यह 188 ना गया दोनों का टोटल वन करते ही अदरवाइस वह होता अब देखो वन का चक्कर दिखा रहा हूँ यह आपको समझ आ जाएगा अभी कि यह हुआ क्या है पहले में मैंने किया कि क्या यह इक्वल टू है संदीब के ठीक है यहां आगया ट्रू ट्रू फाल्स में अंसर आ ठीक है अब रिकॉर्ड निकालने के लिए मैंने क्या किया इसको मल्टिप्लाई किया वन से वन आ गया और फाल्स की डिफाल्ट वैल्य किया है जीरो तो जीरो जब करेगा तो वो आ जाएगा तो यह जो सम हो गया यह तो हो गया कि काउंट कितना है ठीक है और अगर मुझे इसकी जगा वैल्यू चाहिए थी तो मुझे मल्टिप्लाई इस से नहीं करना था किस से करना था इस व मुल्टिप्लाइं ओग वहाँ जीरो हो जाएगा ठीक है अब इसमें मैंने एक और चीज़ करी थी कि मैंने प्रदीप का जोड लिया था तो मैंने यहां पे चेक किया क्या यह एक्वल तू प्रदीप है। ठीक है। तो इन दोनों को मल्टिप्लाइग करने से क्या मिलेगा मुझे। कि मैं प्लस करने से। जहां ट्रू है, वहां वन हो जाएगा। ठीक है, तो संदीप का वन हो गया, प्रदीप का वन हो गया। अब आपने क्या करना है इसको multiply कर देना है इससे इसको इससे multiply कर देना है तो दोनों का total आजाएगा आगया logic समझें पीछे का क्या हुआ तो यह तरीके हैं आपके array लगाने के सारा array का जो formula है वो ऐसे ही चलता है ठीक है अब इस पर extra practice के लिए आपको क्या करना है टेक on the net एक website है टेक on the net ठीक है एक्सल इसमें क्या करना है आपको excel function मिलेंगे सबसे नीचे यहां तो सारे function है array formula तो array formula के जितने type बता है मैंने sum करने के count करने के average values के ठीक है और two criteria यह सब आपको एक एक करके देखेंगे तो आपको दिख जाएंगे ठीक है अलग-अलग exercise है बड़े-बड़े formula है लगा सकते है ठीक है practice के लिए हाँ पर आपके पास बहुत सारे question है ठीक है तो हमने array formula आज complete कर लिए ठीक है